दोस्तों, स्वागत है आप सबका L K all in one channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ मशरूम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते हैं मशरूम जो है एक सब्ज़ी के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है मशरूम का, और मुझे लगता है कि सभी घरों में इस ये जो मशरूम है इसकी सब्ज़ी जो है वो बनाई जाती है। पर दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि मशरूम खाने के ये बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो कि गज़ब के हैं और आपको हैरान कर देंगे। तो अगर आप जानेंगे इसके फ़ायदे तो आपको लगेगा वाकई एक साधारण से सब्ज़ी जिसे हम सिर्फ एक सब्ज़ी के रूप में इसका सेवन करते हैं वो हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। वो सिर्फ हमारे जीभ के स्वाद को ही नहीं बढ़ाती, लेकिन हमारी सेहत के लिए, हमारी बालों के लिए, हमारी इम्यूनिटी के लिए, हमारे दिल के लिए, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। क्या है इसके फ़ायदे, जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और हाँ दोस्तों, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा इस इन्फॉर्मेशन को। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि मशरूम की लगभग चौदह हज़ार प्रजातियां हैं। इनमें हर एक के अपने अपने फ़ायदे हैं। सफ़ेद मशरूम सबसे ज़्यादा प्रचलित है। सफ़ेद मशरूम विटामिन से भरपूर होती है, जैसे vitamin C, D, vitamin B complex, minerals जैसे कॉपर, आयरन, सेलेनियम आदि, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फाइबर जो है इसमें भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला फ़ायदा तो मशरूम का ये है कि मशरूम का सेवन वज़न नियंत्रित करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि दोस्तों इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा भरपूर मात्रा में पाया जाता है और कोलेस्ट्रॉल जो है या फैट जो है इसमें बहुत कम मात्रा में होता है, कार्बोहाइड्रेट्स जो है इसमें बहुत कम मात्रा में होते हैं। तो अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इसका सेवन करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें फैट, कार्बोहाइड्रेट्स कम मात्रा में है और जो इसमें फाइबर है वो भरपूर मात्रा में है। तो अगर इसका सेवन करेंगे तो वज़न जो है आपका नियंत्रित होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, मशरूम का सेवन रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ा देता है, आपका बचाव करता है रोगों से। अगर आप चाहते हैं आपकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए, रोगों से लड़ने की शक्ति जो है वो बढ़ जाए, तो आपने मशरूम का सेवन करना शुरू कर देना है दोस्तों, क्योंकि इसमें विटामिन ए, बी, सी होते हैं जो कि हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत बढ़िया हैं। दोस्तों, इसमें एंटीबायोटिक्स होते हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ते हैं, और यही नहीं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो कि रोगों से बचाव करते हैं। तो अगर इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो मशरूम का सेवन करना शुरू कर दीजिए। यही नहीं दोस्तों, मशरूम का सेवन डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि मशरूम में ना ही तो दोस्तों फैट होता है, कार्बोहाइड्रेट्स भी इसमें बहुत कम मात्रा में होते हैं। हाँ, इसमें प्रोटीन्स बहुत अधिक मात्रा में होते हैं, एंजाइम्स, विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर्स भरपूर मात्रा में है दोस्तों इसके। और ये बहुत ही बढ़िया डाइट है उन लोगों के लिए जो कि डायबिटिक हैं।
दोस्तों, इसमें नेचुरल एंजाइम्स होते हैं जो कि शुगर्स को, स्टार्च को ब्रेक डाउन कर देते हैं। तो अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट हैं, डायबिटीज़ से आप जूझ रहे हैं, तो मशरुम का सेवन जो है वो करना शुरू कर दीजिए, आपको बहुत ज़्यादा आराम जो है वो लगेगा। दोस्तों, मशरुम का सेवन प्रोस्टेट कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर के खतरे को कम करता है। दोस्तों, मशरुम में होता है बीटा ग्लूकेन और कॉन्जुगेटेड लिनोलिक एसिड। इसमें दोस्तों एंटी कार्सिनोजेंस भी होते हैं और ये करता क्या है, ये बचाव करता है ब्रेस्ट कैंसर से, प्रोस्टेट कैंसर से। जो लिनोलिक एसिड होता है दोस्तों, वो एस्ट्रोजन जो है उसको कम करता है महिलाओं में मेनोपॉज के बाद और आपका बचाव करता है ब्रेस्ट कैंसर से। उसी तरह दोस्तों जो बीटा ग्लूकेन्स होते हैं वो प्रोस्टेट कैंसर से बचाव करता है। तो दोस्तों, मशरुम का सेवन हम सिर्फ एक सब्ज़ी के रूप में करते हैं, लेकिन वो हमारा बचाव करता है प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर से। यही नहीं दोस्तों, मशरुम खाने से अनीमिया से भी बचाव होता है। हम सब जानते हैं कि अनीमिया किस कारण होता है। जब आयरन की कमी हो जाती है तो अनीमिया जो है वो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है आपको। तो मशरुम में आयरन जो है भरपूर मात्रा में होता है, तो आयरन, इसका आयरन का सेवन मतलब कि अगर आप आयरन की कमी को दूर करना चाहते हैं तो मशरुम का सेवन करना शुरू कर दीजिए। इससे आपका अनीमिया की दिक्कत जो है वो ख़त्म हो जाएगी या अनीमिया से आपका बचाव होता रहेगा। दोस्तों, मशरुम का सेवन ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में मदद करता है, बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और आपके दिल को भी स्वस्थ बनाए रखता है। मशरुम में दोस्तों मैंने आपको पहले बताया कोलेस्ट्रॉल नहीं है, फैट नहीं है और कार्बोहाइड्रेट्स भी बहुत ही कम मात्रा में है। फाइबर भरपूर मात्रा में होने के कारण और बाकी इंजाइम्स जो होते हैं इसमें मौजूद वो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को बहुत कम करता है। दोस्तों, इसमें लीन प्रोटीन होता है जो कि आपके कोलेस्ट्रॉल को बर्न करता है। तो अगर आप चाहते हैं अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करना तो मशरुम का सेवन करना शुरू कर दीजिए। यही नहीं, ये आपके दिल को भी स्वस्थ बनाए रखता है क्योंकि इसमें फाइबर है, विटामिन सी है, पोटेशियम है, जो कि आप कार्डियोवैस्कुलर दिक्कतों से, उन डिजीजेज से आपका बचाव करता है। यही नहीं दोस्तों, इसमें सोडियम कंटेंट जो है वो बहुत कम होता है जो कि ब्लड प्रेशर को कम करता है। दोस्तों, मशरुम खाने से हड्डियाँ मजबूत बनती हैं। उम्र के कारण हड्डियों की बीमारियाँ जैसे ऑस्टियोपोरोसिस आदि से भी आपका बचाव होता है। हम सब जानते हैं कैल्शियम की वजह से हमारी हड्डियाँ मजबूत रहती हैं और मशरुम में कैल्शियम भरपूर मात्रा में है जो कि हमारी हड्डियों को मजबूती देता है। और दोस्तों, ये हड्डियों की फॉर्मेशन में भी हमारी मदद करता है। तो आ, मैं तो आपको यही कहूँगी कि अगर मशरुम को आप अपनी डाइट में लेते हैं, अपने खाने में उसको आप इस्तेमाल करते हैं, तो जो कैल्शियम है आपकी बोन्स के लिए जो बहुत ज़रूरी है, आपको भरपूर मात्रा में वो मिलता रहेगा और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी दिक्कतों से आपको नहीं जूझना पड़ेगा।
यही नहीं दोस्तों, मशरुम खाने से त्वचा पर उम्र के कारण पड़ने वाले प्रभाव कम होते हैं और झुर्रियाँ भी देर से आती हैं। तो देखा दोस्तों, मशरुम अगर आप खाते हैं तो वो सिर्फ आपके शरीर के ही लिए नहीं बल्कि आपके त्वचा के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। झुर्रियाँ समय से पहले नहीं आएंगी, देर से ही आएंगी अगर आप मशरुम का सेवन लगातार कर रहे हैं। दोस्तों, एनीमिया बालों के झड़ने का एक प्रमुख कारण होता है। मशरुम से एनीमिया से बचाव होता है, बालों का झड़ना आपका कम होता रहेगा। यही नहीं, मशरुम में सेलेनियम की मात्रा भी बहुत अच्छी है, इसीलिए मशरुम का सेवन बालों को बढ़ने में मदद करता है, डैंड्रफ से भी आपका बचाव करता है। तो मैं आशा करती हूँ कि मशरुम के इतने ज़्यादा फ़ायदे जानकर जो लोग मशरुम का सेवन नहीं करते करना शुरू कर देंगे और जो करते हैं वो अधिक सेवन करेंगे। तो आशा करती हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you friends. L K all in one channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छी और बेहतर जानकारी के लिए देखते रहिए L K all in one channel. स्वस्थ रहें, खुश रहें।